हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD Job में। DPS शिक्षक भर्ती 2024 teaching and non teaching post के लिए vacancy का नोटिफिकेशन जारी किया गया है जगदलपुर से, जहां पर सभी राज्यों के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। आवेदन के समय कोई भी फीस आपको नहीं देनी है। 15 दिन के अंदर ही जो है आवेदन आप कर सकते हैं। 8 मई 2024 को एडवर्टीजमेंट जारी किया गया है, उसके आगे के 15 दिन तक ही जो है एप्लीकेशन फॉर्म आप फिल कर पाएंगे। यहाँ पर सैलरी काफी अच्छी तो मिलेगी ही, साथ में एकोमोडेशन रहने की सुविधा, एचआरए जो भी आउट स्टेशन कैंडिडेट रहेंगे और उनके चिल्ड्रन को फ्री एजुकेशन भी जो है प्रोवाइड होगा। बाकी एज और क्वालिफिकेशन की अगर हम बात करें तो DPS सोसाइटी नॉर्म्स के अकॉर्डिंग ही जो है निर्धारित रहता है, जितने भी DPS स्कूल हैं। तो चलिए देख लेते हैं नोटिफिकेशन। टीचिंग और नॉन टीचिंग में किस पोस्ट में vacancy है, टीचिंग स्टाफ में PGT और TGT में किस सब्जेक्ट की vacancy है, सारी चीजें समझेंगे। दिल्ली पब्लिक स्कूल जगदलपुर, ये जो है धर्मपुरा रोड, कालीपुर, जगदलपुर, छत्तीसगढ़ से ये vacancy है। ठीक है, बाहरी राज्य के कैंडिडेट जो भी छत्तीसगढ़ से बाहरी राज्य के हैं सभी अप्लाई कर सकते हैं, कोई फीस नहीं है। टीचिंग पोस्ट में PGT, English, chemistry, physical education teacher की vacancy है। बस ये तीन सब्जेक्ट हैं पोस्ट ग्रेजुएट टीचर्स के लिए। इसमें क्वालिफिकेशन जो है आपका इस सब्जेक्ट में पोस्ट ग्रेजुएट हो और साथ में बीएड हो, और इसमें केवल पाँच साल का अनुभव तो इसमें चाहिए, पाँच साल का तो अनुभव इसमें होना ही जरूरी है। तो इससे आप समझ गए कि फ्रेशर कैंडिडेट बिल्कुल अप्लाई नहीं कर सकते हैं। बहुत सारी vacancy DPS की ऐसी भी आई है जहां पर फ्रेशर एलिजिबल रहे हैं। तो आप रेगुलर वीडियो देखते रहें। सभी में एक एक पोस्ट में vacancy है। TGT में देखें डांस एंड म्यूजिक टीचर की vacancy है। इसमें क्वालिफिकेशन ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन आपका सब्जेक्ट में हो और तीन साल का अनुभव TGT पोस्ट के लिए मांग रहे हैं। सभी में एक एक पोस्ट है। नॉन टीचिंग स्टाफ में अकाउंटेंट की पोस्ट है जिसमें बीकॉम या इससे भी हायर क्वालिफिकेशन यानी एमकॉम वाले अप्लाई कर सकते हैं। एक्सपीरियंस जो है तीन साल का है और एक vacancy है। क्लर्क की पोस्ट के लिए graduate with good computer knowledge, computer की अच्छी नॉलेज होनी चाहिए। इसमें ग्रेजुएशन मांगी गई है क्वालिफिकेशन की अगर हम बात करें, बाकी कोई डिप्लोमा डिग्री जो है कंप्यूटर से रिलेटेड मांगा तो नहीं गया है, लेकिन आपकी नॉलेज जो है इसमें काफ़ी अच्छी होनी चाहिए और अगर आपके पास डिग्री डिप्लोमा है तो और अच्छा रहेगा। एक्सपीरियंस तीन साल का मांग रहे हैं, एक पोस्ट है। कैसे अप्लाई करना है तो सैलरी जो है आप सभी जानते हैं, जितने भी दिल्ली पब्लिक स्कूल हैं, पीआरटी की अगर हम बात करते हैं तो 35,000 से अधिक सैलरी रहती है। ठीक है, और 35,000 से लेकर अलग अलग पोस्ट की देखें तो 80,000 तक सैलरी रहती है। DPS सोसाइटी नॉर्म्स के अकॉर्डिंग ही जो है बाकी चीजें रहेंगी। सैलरी के साथ में accommodation, HRA for out station candidate, जो भी बाहरी राज्य के कैंडिडेट होंगे तो उनको आवास की सुविधा मिलेगी, free education for the staff children. तो आपको क्या करना है, अपना जो आपका लेटेस्ट सीवी है रिसेंट पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ के साथ में, जिसमें आपने पोस्ट, किस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं ये जरूर मेंशन करें। पंद्रह दिन के अंदर विज्ञापन जारी हुआ है, उसके पंद्रह दिन के अंदर यानी कि आठ मई से लेकर आप पंद्रह दिन तक देख लें, ठीक है। आप लोग अप्लाई कर देंगे। ये नीचे सबसे दिया हुआ है email address H R at the rate D P S J D P dot com, mobile number भी दिया गया है। अगर ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर देखते हैं तो यहाँ पर इन्होंने एडवर्टीजमेंट नहीं डाला है, न्यूज़पेपर में पब्लिश किया है केवल, ठीक है। हो सकता है डाल दें एक दो दिन में, लेकिन मैंने आप लोगों तक जो है इन्फॉर्मेशन पहुंचा दी है। जो भी कैंडिडेट अप्लाई करना चाहते हैं अप्लाई करिएगा। दोबारा बता दूं, कोई फीस जो है नहीं लग रही है। TGT की पोस्ट के लिए यदि आप अप्लाई करते हैं तो किसी भी तरीके का कोई सी टेट या टेट भी नहीं मांगा गया है। तो ये vacancy है। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.